हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Safalta express online classes में। दोस्तों आज की क्लास में हम लोग Trigonometry यानी कि त्रिकोणमिति चैप्टर को देखेंगे और ये आपका एडवांस मैथ का दूसरा चैप्टर है। पहला चैप्टर मैं आपको पॉलीगन पढ़ाया था, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर आई बटन पे लिंक है, वहां से आप देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले कुछ बेसिक चीज़ों को समझते हैं Trigonometry में। त्रिकोणमिति में बहुत ही अच्छा चैप्टर है, कैसे इसको समझा जाएगा। तो सबसे पहले इसमें एक समकोण त्रिभुज की जरूरत पड़ती है समझने के लिए, और ये क्या चीज़ है सारा चीज़ मैं बताऊंगा आपको। समकोण त्रिभुज में आपका ये जो होता है हाइपोटेनियस होता है, इसको हम लोग कर्ण बोलते हैं हिंदी में, और इसको एच से सूचित किया जाएगा। ये हमारा आधार होता है और इसको बेस बोला जाता है, बी से सूचित करेंगे। और ये हमारा लंब होता है और इसको हम लोग पी से परपेंडिकुलर सूचित करते हैं। अब यहाँ पर ये समकोण बनता है और नब्बे डिग्री ये होता है, और इसके सामने वाली जो रेखा होती है यानी कि लंब होती है यानी कि भुजा होती है, वो हमारा कर्ण कहलाता है। यहाँ पर न्यून कोण बनता है, ठीक है, यहाँ पर भी न्यून कोण बनता है और दोनों पैंतालीस पैंतालीस बनता है। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है। राइट एंगल में क्या होता है कि एक कोण नब्बे डिग्री होता है और बाकी पैंतालीस पैंतालीस होता है, ठीक है। तो पैंतालीस पैंतालीस नब्बे और नब्बे एक सौ अस्सी। तो हम लोग यहाँ पे ये जानना चाह रहे हैं कि इसमें अगर इस एंगल की बात करेंगे, इस थीटा की बात करेंगे, तो इसके सामने वाली भुजा जो होगी वो लंब होगी, ठीक है। और अगर हम इस एंगल की बात करेंगे तो इसके सामने वाली भुजा लंब होगी। कर्ण हमेशा निश्चित रहेगा, कर्ण में कोई बदलाव नहीं होगा। तीन चीज़ों से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं। तो सबसे पहले हम लोग त्रिकोणमितीय अनुपात यानी कि Trigonometry रेशियो को समझते हैं। छह टोटल छह त्रिकोणमिति रेशियो से हम लोग सॉल्व करेंगे सवाल को। इसकी जरूरत कहाँ पड़ती है? इसकी जरूरत पड़ती है जैसे कि मान लिया जाए ऊंचे टावर है और उस टावर की ऊंचाई ज्ञात करना है हमको, तो हम इस फॉर्मूला से निकाल सकते हैं। या फिर ऊंचे पर्वत है उसका हम लोग ऊंचाई निकाल सकते हैं, या फिर अपने आधार जहां से हम लोग खड़े होकर देख सकते हैं उसकी कितनी दूर है वहां से हम वो निकाल सकते हैं। या फिर बड़े बड़े इमारत है, महल बने हुए हैं, वहाँ की वहाँ की लंबाई प्राप्त कर सकते हैं इस फॉर्मूला से, यानी कि इस कॉन्सेप्ट से। तो इसकी जरूरत वहीं पड़ती है। तो चलिए जो मिला जुला की जो बातें हैं कि एग्जाम में हमको सॉल्व कैसे करना है सवाल को, उन चीज़ों को समझते हैं। सबसे पहले छह त्रिकोणमितीय अनुपात को समझते हैं, वो क्या है। तो वो है हमारा sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta और कॉसेक थीटा। ये टोटल छह है और इसी छह कॉन्सेप्ट का यूज होगा। तो सबसे पहले साइन थीटा का मान क्या होता है? तो साइन थीटा का मान होता है पी बटा एच, यानी कि हम लोग बोल सकते हैं लंब बटा कर्ण, ठीक है। और कॉस थीटा का मान क्या होता है? तो बी बटा एच, यानी कि आधार बटे कर्ण। और टेन थीटा का मान होता है P बटे B, यानी कि P का मान हो गया लंब यानी कि, और B का मतलब हो गया आपका आधार, ठीक है। अब देखिए यहाँ से आपको ये तीन याद रखना है। एक्चुअली ऐसे तो सभी आपको मतलब बहुत सारे इसमें ट्रिक वगैरह बना देते हैं, वो भी मैं बता दूंगा, लेकिन आपको जनरली एग्जामिनेशन हॉल में अगर जल्दी सवाल सॉल्व करना है तो क्या हमको याद रखना चाहिए और कैसे जल्दी कर सकते हैं उन चीज़ों को भी मैं बताऊंगा। तो साइन थीटा का मान पी बटा एच होता है, तो इसका उल्टा जो होगा ना, इसका उल्टा आपका ये कॉसेक हो जाएगा, ठीक है। साइन थीटा का उल्टा कॉसेक थीटा होगा और इसका इसका मान पलट जाएगा, पी बटा एच का हो जाएगा एच बटा पी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। उसी तरह से कॉस थीटा का उल्टा हो जाएगा आपका सेक थीटा, और बी बटा एच का मतलब उलट देंगे इसको एच बटा बी कर देंगे, और टेन थीटा का उल्टा कॉट थीटा हो जाएगा और पी बटा बी का उल्टा कर देंगे बी बटा पी। ये आपको समझना है। बहुत सारे फार्मूले होते हैं। अब देखो ध्यान से, यहाँ पर ये टोटल कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः है, यानी कि छह है। तो हम लोग हेक्सागन यानी कि षष्ठभुज त्रिभुज से सारे फार्मूला को निकालने के लिए सीखेंगे कि कैसे उसे सीख सकते हैं और याद रख सकते हैं और कॉन्सेप्ट को समझ सकते हैं कि ये होता क्या चीज़ और कैसे इसके फार्मूला बनते हैं। तो चलिए सबसे पहले इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन को हम लोग देख लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। सबसे पहली बात, अगर ये आपको याद कैसे करना है उन चीज़ों को भी मैं बता देता हूँ। जैसे कि साइन थीटा का मान पी बटा एच होता है, कॉस थीटा का मान बी बटा एच होता है, टेन थीटा का मान पी बटा बी बी होता है। ये बहुत सारे बच्चों को ये याद नहीं हो पाता है, ठीक है। वो क्या करते हैं, तरह तरह के ट्रिक अपनाते हैं। जैसे कि पी से बोलेंगे पंडित, बी से बोलेंगे बद्री, ठीक है, आ, पंडित बद्री प्रसाद होता है ना, पंडित बद्री प्रसाद, पी देखो बी पी, पी बटा एच बी बटा एच, और इसका मतलब बोलेगा हरी हरी बोल, हरी हरी बोल, ठीक है, पी बटा एच बी बटा एच पी बटा बी, ठीक है, पंडित बद्री प्रसाद हरी हरी बोल। एक ट्रिक ये हो गया। बहुत लड़के मतलब बहुत स्टूडेंट ये भी बोलते हैं कि सर पाकिस्तान भूखा प्यासा और हिंदुस्तान हरा भरा, एक ट्रिक ये बोल दिए, ठीक है। एक ट्रिक और बोलेंगे कि कैसे बोलते हैं, देखो ना, पापा बीड़ी पी लो। कोई लड़के मतलब उसका मतलब यहाँ बोलेंगे हाँ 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 बेटा, ठीक है, बी से बेटा। तो ये सभी चीज़ों का ज़रूरत नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं और अगर आप ये छोटी मोटी चीज़ों को ट्रिक से समझने की कोशिश कर रहे हैं तो इसका मतलब आपका माइंड बहुत सुस्त है और आप थिंक नहीं कर पा रहे हैं, आप में कैपेसिटी नहीं है याद करने की और एग्जाम में नहीं बना पाएंगे आप अगर ये सब ट्रिक से चलते हैं तो। जिसका पूरी तरह कमज़ोर है माइंड वो फिलहाल इसकी कॉन्सेप्ट से कुछ हद तक तो याद करेंगे, लेकिन ज़रूरत तो पड़ेगी कि पूरी तरह से अच्छे तरह से हम बन जाए, याद कर लें उसको और तुरंत अगर एग्जाम में क्वेश्चन मिले तो उसका अप्लाई कर पाए। तो हम क्या कहेंगे कि ट्रिक पे ध्यान मत दो, समझो कॉन्सेप्ट को, याद रखने की कोशिश करो और उसके अलावा जो भी क्वेश्चन आए उस ढंग से कैसे बना सकते हैं उन चीज़ों को सीखना चाहिए। तो सबसे पहली बात, अगर साइन थीटा का मान पी बटा एच है तो हम लोग क्या करेंगे, इस तरह से बोलेंगे। जैसे कि सबसे पहली बात आपको ये छवों का छवो याद होना चाहिए। कैसे याद होना चाहिए, तो ऐसे बोलना है आपको, sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta, cosec theta. ठीक है, क्या बोल रहे हैं ध्यान से समझिए, रिपीट कीजिए मेरे साथ। Sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta, cosec theta, ये बोल लिए। Sine, cos, tan, cot, sec, cosec, ये छवो का छवो एकदम लगातार याद रखना चाहिए टेबल की तरह। जैसे कि आप टू वन जा टू, टू टू जा फोर पढ़े थे, दो का दो, दो दूना चार, दो तिया छह वाला बात, ठीक है। उसी तरह से आप इसको याद रखिए। उसके बाद आपको तीन तीन बार इसको इस तरह से याद रखना है, पी बटा एच, बी बटा एच, पी बटा बी। ठीक है, फिर से बोलिए, पी बटा एच, बी बटा एच, पी बटा B, sine theta, cos theta, tan theta, P बटा एच, बी बटा एच, पी बटा बी। ठीक है, थ्री टाइम्स पी बटा एच, बी बटा एच, पी बटा बी। अब जब इसको आप याद कर लेंगे ना तो आप आसानी से निकाल पाएंगे। साइन का उल्टा होता है कॉसेक, आपको ये याद रखना है। कॉस का उल्टा सेक, टेन का उल्टा कॉट। अब अगर एग्जाम में पूछ दिया कॉसेक थीटा का मान, तो देखो साइन थीटा का मान पी बटा एच आप तो दिमाग में ला रहे हो, पी बटा एच, उसको पलट दो, एच बटा पी, पी बटा एच का उल्टा कर दो, एच बटा पी, आपका कॉसेक थीटा खुद निकल जाएगा। क्लियर है। फिर उसी तरह से अगर आपको टेन थीटा का मान है पी बटा एच, बी बटा एच, पी बटा बी, पी बटा बी डायरेक्ट आ रहा है। लेकिन अगर कॉट थीटा का मान बोले तो पी बटा बी का उल्टा कर दो, पी बटा बी का उल्टा बी बटा पी हो जाएगा। उसी तरह अगर कॉस थीटा का मान होता है पी बटा एच, बी बटा एच, दूसरा नंबर बी बटा एच, तो कॉस का उल्टा सेक हो जाएगा, बी बटा एच को पलट दो, एच बटा बी कर दो, तो सेक थीटा का हो जाएगा। तो इस तरह से आप याद रखिए, ज्यादा अच्छा रहेगा। ये सभी चीजें नहीं याद रखना है आपको, क्योंकि इस तरह से अगर आप पढ़ते हैं तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो चलिए इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन देखते हैं कि जब हमारा थीटा का मान यहाँ रहता है तो हमारा लंब कोण बन जाता है और किस तरह से हम सवाल को सॉल्व करेंगे। तो एक सवाल आपको स्क्रीन पे दे रहा हूँ। हाँ, एक बात फिर से मैं बता देता हूं कि जिस कोण की चर्चा किया जाए उसके सामने वाली भुजा लंब होता है, यही चीज मैं बताना चाह रहा हूं और इसी से रिलेटेड आपको क्वेश्चन एग्जाम में पूछ दिया जाता है। जैसे कि अगर इस थीटा की बात करें तो इसका जो सामने की भुजा है ये ये हमारा लंब है। अगर हम इस थीटा की बात करें, यहां से अगर कोई आदमी देखेगा तो ये हमारा लंब होगा और ये आधार हो जाएगा, ठीक है। और कर्ण हमेशा ये रहेगा। और इससे क्वेश्चन कैसे बनाएंगे वो भी मैं आपको जस्ट अभी सवाल देके बता रहा हूँ, ठीक है। तो मोटा मोटी बात यही याद रखना है कि जिस कोण की चर्चा किया जाए उसके सामने वाली भुजा लंब होती है, ठीक है। तो चलिए सवाल देखते हैं, सवाल आपकी स्क्रीन पे है। देखिए एक बात और, सबसे पहली बात, समकोण त्रिभुज जो होता है, राइट एंगल जो होता है, उसमें दो न्यू न्यून कोण अगर बन रहा है तो हमारा ये Trigonometry ये चीज कहता है कि इसका इस थीटा का संबंध और इस थीटा का संबंध और इस मतलब भुजा का जो रेशियो Trigonometry मतलब रेशियो जो निकलता है उसी का यूज करके हम लोग बनाते हैं फॉर्मूला। यहाँ पे जो कर्ण होता है एच, ये चीज समझ लो पहले, कर्ण ये हमारा लंब होता है पी और ये होता है आधार। तो सभी को पता होना चाहिए कि ये वाला लाइन यानी कि ये बड़ी सी लाइन है, सबसे बड़ा ये है, कर्ण का स्क्वायर के बराबर होता है लंब का स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर। ये तो सबको पता होना चाहिए कि जैसे कि अगर हम लिख दें कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर, ठीक है। मैं थोड़ा सा इसलिए सब बता रहा हूं क्योंकि जिसका भी बेस कमजोर होगा वो समझ सकता है। अब देखो अगर इसी स्क्वायर को हटा के उस पार, समझना बात को, अगर स्क्वायर कहीं लगा रहे और बराबर के उस पार इसको ले जाओ तो वो रूट चढ़ जाता है, ठीक है। तो हम इसको उस पार ले जाके रूट इस तरह से चढ़ा सकते हैं, ठीक है। और एक बात, कर्ण इसमें सबसे बड़ी है, कर्ण अगर बड़ी है तो हम जब भी लंब बराबर निकालेंगे तो लंब बराबर जब भी निकालेंगे तो रूट अंडर कर्ण का स्क्वायर माइनस आधार का स्क्वायर होगा। यानी कि आप बोल सकते हो कर्ण को h minus B का स्क्वायर, h का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, इस तरह बोल सकते हो, ठीक है। और अगर हम आधार निकालेंगे, आधार को बोलते हैं बेस, और आधार निकालेंगे तो कर्ण में ही हमको लंब को घटाना है, कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर, ये आपको पता होना चाहिए, कर्ण का स्क्वायर माइनस लंब का स्क्वायर, ठीक है। अब देखो दोनों स्थिति में कर्ण के में ही घटा रहे हैं, इसमें भी कर्ण में घटा रहे हैं, क्यों? क्योंकि कर्ण की लंबाई मेरी बड़ी है, ठीक है। इसी में इसको और इसके स्क्वायर को घटा के हम लोग निकालते हैं, यानी कि कर्ण में ही दोनों बार लंब और आधार निकालने के लिए, ठीक है। और बहुत लोग इसको क्या करते हैं, कर्ण को के बोलते हैं, एल को लंब और आधार को ए, और इसको बोलते हैं तो जैसे कि पी बटा एच, बी बटा एच, पी बटा बी है, ठीक है। तो पी का मान हो गया एल, पी बटा एच, ठीक है। तो एच का मान क्या हो जाएगा, के, एल बाई के, ठीक है। मतलब एक ट्रिक बना रहे हैं, ट्रिक तैयार कर रहे हैं, ठीक है। एल बटा के हो गया। अब लंब बटा कर्ण ऐसे बोल सकता है, साइन थीटा का मान। उसके बाद कॉस थीटा का मान पी बटा एच के बाद क्या बोले थे, बी बटा एच, तो बी का मान क्या है, ए, एच का मान के, कर्ण, ठीक। और उसके बाद पी बटा बी यानी कि टेन थीटा का मान, पी क्या है एल, और बी का मान क्या है मेरा ए, ठीक है। अब देखो क्या बना, एल ए एल लाल, के के ए का का, ठीक है। यानी कि ये साइन थीटा का मान हुआ और ये कॉस थीटा का मान हुआ, ये टेन थीटा का मान हुआ। लेकिन इन सभी चीजों का जरूरत हमको नहीं पड़ना चाहिए, इतना भी माइंड को सुस्त नहीं बनाना है कि हमको ट्रिक पे भरोसा करना पड़ जाए, ठीक है। तो चलिए हम लोग चलते हैं। अब जब हमारा थीटा यहाँ पे देखो, जितना भी हम लोग मतलब फॉर्मूला तैयार किए थे तो साइन थीटा का मान यहाँ रख के किए थे, जिस स्थिति में हमारा परपेंडिकुलर ये लंब ये हो रहा था, आधार ये हो रहा था। लेकिन जब हमको मान ले यहाँ पे थीटा का मान दे दे तो कैसे आंसर निकालेंगे, उन चीजों को समझते हैं। तो एक सवाल आपके सामने है, देखिए इसको कैसे बनाते हैं।
देखिए इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो कहता है क्या कि त्रिभुज ए बी सी में कौन सी समकोण है तथा ए बी बराबर पच्चीस सेंटीमीटर तथा बी सी बराबर चौबीस सेंटीमीटर, तो कोण ए के लिए साइन कॉस एवं टेन ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ से आपका सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। आपको ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो आप इसको भी भी आई में समझ सकते हैं। अब देख लो ध्यान से, आपको क्या बोला है कि हमारा एक समकोण त्रिभुज है और ये जो कोण सी है ना वो हमारा समकोण दिया हुआ है, ये वाला सी दिया हुआ है, कोण समकोण, यहाँ पे सी लिख देता हूँ। और आपके उसके बाद बोला है कि ए बी पच्चीस सेंटीमीटर, तो इसको ए मान लो और इसको बी मान लो, ठीक है। और ये हमारा जो है ए बी ये पच्चीस है, पच्चीस सेंटीमीटर है, ठीक है। उसके बाद आपको बोला है बी सी चौबीस सेंटीमीटर है, ठीक है, बी और सी चौबीस सेंटीमीटर है, बस हो गया, दो ही मान देगा आपको, ये मान तो निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको कैसे निकालोगे, तो देखो कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर जोड़ आधार का स्क्वायर, वही फॉर्मूला लगाएंगे। और हम जान गए कि जब भी हमको छोटी मान मानी कि छोटी भुजा कोई निकालना हो, ये निकालना हो या ये निकालना हो, तो कर्ण के स्क्वायर में लंब का स्क्वायर को घटाते हैं और अंडर रूट में करते हैं उसको, ठीक है। तो हम लोग जान गए कि यानी कि हमारा जो ये परपेंडिकुलर है, लंब है, तो हमको लंब निकालना है यानी कि एसी निकालना है, तो एसी का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, रूट अंडर, ठीक है, कर्ण का स्क्वायर। सबसे पहले बड़ा भुजा यानी कि बड़ा वाला साइड लेना है, पच्चीस का स्क्वायर माइनस चौबीस का स्क्वायर। अब यहाँ पे एक बात समझो कि पच्चीस का स्क्वायर आपको पता होना चाहिए कि पच्चीस का स्क्वायर क्या होता है, छह सौ पच्चीस होता है। चौबीस का स्क्वायर क्या होता है, पाँच सौ छिहत्तर होता है। आपको कम से कम एक से लेकर तीस तक का तो स्क्वायर याद ही रखना है। जैसे बीस का स्क्वायर चार सौ इक्कीस का चार सौ इकतालीस, बाईस का चार सौ चौरासी, तेईस का पाँच सौ उनतीस, चौबीस का स्क्वायर पाँच सौ छिहत्तर, पच्चीस का छह सौ पच्चीस, छब्बीस का छह सौ छिहत्तर, सत्ताईस का सात सौ उनतीस, इस तरह से आपको याद रख लेना है। तो हम लोग यहाँ पे देखो पच्चीस के स्क्वायर छह सौ पच्चीस लिख देते हैं और माइनस चौबीस के स्क्वायर पाँच सौ छिहत्तर, इसको घटा लो, पंद्रह में छह जाएगा नौ बचेगा, ग्यारह में सात जाएगा चार बचेगा, तो उनचास हो गया रूट अंडर उनचास। तो उनचास का वर्गमूल क्या निकलेगा, सात निकलेगा। इसका मतलब इसका मान सात निकल गया, ठीक है। आगे की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इसका ट्रिपलेट नियम क्या होता है कि अगर कहीं चौबीस रहे पच्चीस दिया रहे तो अगला ट्रिपलेट सात निकलेगा, ठीक है। इस तरह के बात हम बताएंगे कैसे इसको निकाला जाता है। दूसरा तरीका, बहुत सारे ट्रिक होते हैं, जैसे कि इसको पाँच चार नौ दो दो चार उनचास अगर आ रहा है जोड़ के तो उसका वर्गमूल सात होता है, तो ये भुजा सात हो जाएगा, ठीक है। तो वो सब भी मैं बताऊंगा। जैसे कि बारह है तेरह है, ठीक है, अगला क्या होगा तीन दो पाँच एक दो पच्चीस हो रहा है, इसका हो जाएगा अगला एक भुजा पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो वो सब कैसे करना होता है ये चीज हम बताएंगे नेक्स्ट पार्ट में। फिलहाल इसमें जो चीज चल रहा है उसको देखिए। अब यहाँ पे सात हो गया तो इसका मान सात हो गया। अब क्या बोल रहा है कि साइन यानी कि कोण ए के लिए, इसके लिए इस इस मान के लिए हमको चाहिए साइन का मान चाहिए और किसका चाहिए, कॉस का एवं टेन का, साइन कॉस और टेन, ठीक है। तो हम इसको इस तरह लिख सकते हैं साइन ए बराबर, ठीक। अब हम बताए थे जस्ट अभी कि जिस कोण की चर्चा किया जाए उसके सामने वाली भुजा लंब होता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हमारा लंब हो गया और ये हमारा आधार हो गया। यही चीजों को आपको सम, समझना है, ठीक। जिस कोण की चर्चा करें, अगर हम यहां से देखेंगे तो ये हमारा लंब होगा और ये मेरा आधार हो जाएगा। तो हम यहां से साइन का मान रखेंगे पी बटा एच, ठीक है। हम आपको बताए थे साइन थीटा का मान पी बटा एच, बी बटा एच, पी बटा बी, ये तीनों को आपको पूरा एकदम रट के रखना है, पी बटा एच, बी बटा एच, पी बटा बी, ठीक है। और साइन का मान पहले आएगा पी बटा एच, तो पी का मान कितना है, चौबीस है, और एच का मान कितना है, पच्चीस, तो चौबीस बटा पच्चीस मेरा इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब अगर आप इस कॉन्सेप्ट को नहीं समझेंगे तो जनरली स्टूडेंट गलती कहाँ करता है, साइन थीटा का मान पी बटा एच लेता है और पी का मान सात और बटे पच्चीस कर देता है, जो कि बिल्कुल गलत है, ठीक है। उसके बाद अब हम लोग कॉस ए में जाते हैं। अगर हम कॉस ए की मान निकालेंगे तो कॉस ए का मान बी बटा एच होगा, पी बटा एच बी बटा एच, तो बी का मान क्या होगा, तो देखो बी तो मेरा ये है, क्योंकि हम इसको पी समझ गए हैं क्योंकि यहां से निकाल रहे हैं, तो हमारा सामने वाली भुजा लंब हो जाता है, तो बी का मान पहले क्या है बी, तो बी मेरा सात हो जाएगा और एच का मान हो जाएगा पच्चीस, सात बटा पच्चीस मेरा आंसर होगा कॉस ए का मान, ठीक है। उसी तरह से अगर हम टेन ए का मान निकालेंगे तो टेन थीटा का मान पी बटा एच बी बटा एच पी बटा बी, कैसे कर रहे हैं वो चीज आपको सीखना है। Sine cos tan P बटा एच बी बटा एच पी बटा बी, ठीक है, ना कि पंडित बद्री प्रसाद हरी हरी बोल वो नहीं करना है, ठीक है, नहीं तो प्रॉब्लम में फंस जाएंगे, आपको ट्रिक ही सोचने में समय लग जाएगा और बना नहीं पाएंगे जल्दी। तो टेन ए का मान बी बट पी बटा बी, तो पी पी कौन है हमारा सात और बी कौन है चौबीस। अब देखो पी ए मेरा नहीं है, पी मेरा ये है, तो चौबीस बटा सात हो जाएगा मेरा आंसर, ठीक है। गलतियां नहीं करेंगे, जनरली स्टूडेंट ये समझ लेता है और वो ऑप्शन भी दिया रहता है एग्जाम में, ठीक। तो ये हमारा आंसर हो गया तीनों का तीनों, क्लियर है। तो चलिए यहां तक में आपका एक कॉन्सेप्ट और एक ट्रिक का क्लियर हुआ। अगला ट्रिक जो होता है जस्ट अभी मैं बताऊंगा, बने रहिए हमारे साथ। अब देखिए कैसे यहां से ट्रिक निकालेंगे। चलिए तो अब हम लोग कुछ फार्मूला को देखते हैं, कैसे हम लोग फार्मूला याद रखेंगे, यानी कि सूत्र को याद रख पाएंगे। तो देखो sine theta cos theta tan theta, अगर हम बात करें, ये जो हमारा Trigonometry रेशियो है sine theta cos theta tan theta cot theta sec theta और कॉसेक थीटा, तो टोटल छह है। तो हम लोग छह त्रिभुज वाला यानी कि हेक्सागन यानी कि पॉलीगन जो बहुभुज पढ़े थे, तो छह भुजा वाला षष्ठ भुज वाला एक त्रिभुज बनाते हैं, ठीक। आप किसी भी तरह से बना सकते हैं, जैसे कि हम इस तरह से बना सकते हैं इसको, ये हमारा पॉलीगन बन गया, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, ये लाइन को इस लाइन से मिला देना है, इस लाइन को इस लाइन से मिला देना है और इस लाइन को इस लाइन से मिला देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको वन डाल देना है, इसकी भी जरूरत पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद आपको एक एक फॉर्मूला को याद रखना है कि टेन थीटा बराबर क्या होता है, टेन थीटा बराबर होता है sine theta by cos theta, ठीक है। ये आपको याद रखना है, ठीक। अब अगर टेन थीटा बराबर sine theta by cos theta होता है तो हम इस तरह से यहाँ पे समझ सकते हैं। इसको अगर हम टेन थीटा ले लें, ठीक, आप कहीं भी ले सकते हैं, यहाँ से भी ले सकते हैं, तो हम लोग डायरेक्ट लगातार लिखेंगे साइन थीटा कॉस थीटा, ठीक। अब सारा बात यहाँ से क्लियर करेंगे। साइन थीटा का उल्टा कौन होता है, कॉसेक थीटा, तो साइन थीटा जहां लिखे हैं उसके जस्ट अपोजिट में यहाँ लिखेंगे कॉसेक थीटा, ठीक है। उसके बाद कॉस थीटा का उल्टा सेक थीटा होता है, तो कॉस थीटा के जस्ट अपोजिट में लिख दो सेक थीटा। और टेन थीटा का उल्टा कॉट थीटा बताए थे, तो टेन का उल्टा कॉट यहाँ पे लिख दो, ठीक। अब यहाँ से बहुत सारे फॉर्मूला बनेंगे, क्या बनेंगे तो देखो हम लोग यहाँ से क्लॉकवाइज हमारा और एंटी क्लॉकवाइज दोनों, यानी कि एक बार इधर से जाना और एक बार इधर से जाना है, दोनों तरीका से जाके हम लोग फॉर्मूला तैयार करेंगे। तो समझिए अगर हम टेन थीटा बराबर निकालेंगे तो टेन थीटा के जस्ट बाद में साइन है और कॉस है, तो हम लोग लिख सकते हैं टेन थीटा बराबर sine theta by cos theta. क्या किए, इस टेन थीटा के बाद आगे बढ़े साइन थीटा और कॉस थीटा को बटे में लिख दिए, ठीक है। अगर आप इसको प्रूव्ड करेंगे तो भी आपका बिल्कुल सही मान आएगा, क्योंकि हम जस्ट पढ़ाए थे टेन थीटा का मान क्या होता है, पी बटा एच बी बटा एच पी बटा बी, तो पी बटा बी यहाँ पे लिखोगे, अब बराबर साइन थीटा का मान पी बटा एच और कॉस थीटा का मान बी बटा एच। अब इसको क्या करो, पी बटा एच और गुना कर दो बी बटा एच। देखो ध्यान से कौन कट रहा है इसमें, पी बटा एच और बी बटा एच, पी बटा देखो साइन थीटा का मान पी बटा एच, पी बटा एच बी बटा एच, ठीक है। अब देखो हमारा यहाँ पे कुछ गलत हो गया, ये वाला ऊपर चलेगा ना एच बटा बी, तो एच एच कट जाएगा, तो कौन बचा पी बटा बी, तो पी बटा बी पी बटा बी बराबर हुआ ना हुआ ना, तो इसका मतलब ये हमारा साइन टेन थीटा बराबर sine theta by cos theta बिल्कुल ही सही है। उसी तरह से आगे हम लोग अगर साइन थीटा का मान निकालेंगे तो साइन थीटा का फॉर्मूला क्या बनेगा, साइन थीटा बराबर बनेगा cos theta by cot theta, क्योंकि साइन थीटा के जस्ट आगे कॉस है फिर कॉट है, तो हम लोग लिख सकते हैं cos theta by cot theta. अगर आप साइन थीटा का मान रखते हैं पी बटा एच बराबर कॉस थीटा का मान क्या होता है, कॉस थीटा का मान होता है पी बटा एच के बाद बी बटा एच, और कॉट थीटा, तो टेन थीटा का उल्टा कॉट थीटा होता है ना, पी बटा एच बी बटा एच पी बटा बी, पी बटा बी तो बी बटा पी, उल्टा बोल दो बी बटा पी। अब इसको क्या करो, पलट दो, बी बटा एच और पी ऊपर चले जाएगा, पी बटा बी। देखो बी भी कट गया, क्या बचा, पी बटा एच बचा, और इधर भी पी बटा एच बचा। तो इसका मतलब ये हमारा जो साइन थीटा बराबर कॉस थीटा बटे कॉट थीटा है वो बिल्कुल सही है। तो हम इसको हटा देते हैं। बस आपको थोड़ा सा सिखा दिए, आप इस तरह से कर करके देख लेना, अपना माइंड से आपका आते जाएगा आंसर। साइन थीटा का मान ये सूत्र हो गया। अगर हम कॉस थीटा का मान निकालेंगे तो कॉस थीटा बराबर हो जाएगा cot theta by cosec theta, cot theta by cosec theta, ठीक है। इसको भी आप प्रूव कर सकते हो। उसी तरह से आगे अगर हम बढ़े, कॉस थीटा के बाद कॉट थीटा लेते हैं, ठीक है। कॉट थीटा बराबर क्या होगा, cosec theta by tan theta, ठीक है। तो हम लोग लिख सकते हैं कॉट थीटा बराबर कॉट थीटा बराबर cosec theta by tan theta, cosec theta by cosec theta. देखो कॉट थीटा ले रहे हैं तो cosec theta by sec theta, clear है, समझ में आना चाहिए। अब देख लो फिर से समझा रहा हूँ, टेन थीटा बराबर sine theta by cos theta, sine theta बराबर cos theta by cot theta, cos theta बराबर cot theta by cosec theta, cot theta बराबर cosec theta by sec theta. अब कॉसेक थीटा बराबर क्या होगा, sec theta by tan theta. Cosec theta बराबर लिख देते हैं यहाँ पे, कॉसेक थीटा बराबर sec theta by tan theta, ये हो गया। कितने, और अगर हम सेक थीटा बराबर निकालेंगे तो एक और निकल जाएगा, सेक थीटा बराबर tan theta by sine theta. कर क्या रहे हैं, हर बार एक छोड़ते जा रहे हैं, इसको ले रहे हैं, फिर आगे दो को ले रहे हैं, उसको फ्रैक्शन में डाल रहे हैं, ठीक है। इस तरह से ये हमारा क्लॉकवाइज हुआ। उसी तरह से एंटी क्लॉकवाइज भी बनेगा, कैसे बनेगा वो समझ लीजिए। अगर हम साइन थीटा का मान निकालेंगे, ठीक है, साइन थीटा बराबर तो क्या होगा, साइन थीटा के जस्ट आगे बढ़ जाओ, tan theta by sec theta, तो ये हो जाएगा हमारा tan theta by sec theta, ठीक है। अगर आप इसको प्रूव्ड करना चाहते हैं तो साइन थीटा का मान क्या होता है, पी बटा एच बराबर टेन थीटा का मान क्या होता है, पी बटा बी, पी बटा बी, क्योंकि पी बटा एच बी बटा एच पी बटा बी, ठीक है, ये लिख दिए। और सेक थीटा किसका उल्टा होता है, कॉस का उल्टा सेक होता है, पी बटा एच बी बटा एच, तो एच बटा बी, तो लिख देंगे एच बटा, अगर यहाँ पे बी हो रहा है तो इससे पलट जाएगा, तो बी यहाँ आ जाएगा और एच यहाँ आ जाएगा, और हमारा क्या हो जाएगा, ये कट जाएगा, बी बी कट जाएगा, तो क्या हो जाएगा, पी बटा एच पी बटा एच, प्रूव्ड हुआ ना, हुआ ना। तो ये हमारा साइन थीटा बिल्कुल सही है, ठीक है। उसी तरह से साइन थीटा के बाद इधर चले, अब अगर हम टेन थीटा निकालेंगे तो sec theta by cosec theta होगा, टेन थीटा बराबर sec theta by cosec theta. फिर अगर हम सेक थीटा के बाद अगर हम देखो टेन थीटा के बाद sec theta by cosec theta, अगर हम सेक थीटा निकालेंगे तो निकलेगा मेरा cosec theta by cot theta, ठीक, उसी तरह से अगर हम कॉसेक थीटा निकालेंगे तो क्या निकलेगा, cot theta by cos theta, cot theta by cos theta, ठीक है। सारे अप्रूव्ड करके देखना, बिल्कुल सही है हमारा, कहीं प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। इधर से जा रहे हैं, सेक थीटा जैसे लिखे थे, cosec theta by cot theta किए, उसके बाद कॉसेक थीटा लिखे तो cot theta by cos theta किए, उसके बाद कॉट थीटा अगर निकालना है हमको तो क्या हो जाएगा, cos theta by sine theta, ठीक। उसी तरह से अगर हम कॉस थीटा निकालेंगे तो क्या निकलेगा, sine theta by tan theta, clear है। तो ऐसे निकाला जाता है। फिर अगर हम लोग साइन थीटा में आएंगे, देखो कॉस थीटा को साइन थीटा, तो ऑलरेडी साइन थीटा निकाल चुके हैं, tan theta by sec theta. तो इस तरह से टोटल देखो एक दो तीन चार पाँच छः और फिर एक दो तीन चार पाँच छः, छः छः बारह फॉर्मूला इधर हो गया आपका, ठीक है, ये हो गया। अब चूंकि हम लोग यहाँ वन डाले हुए हैं, उन चीजों को भी समझते हैं कि उस वन का यूज कहाँ पे करते हैं और किस तरह से करेंगे, ठीक है, समझते हैं। तो देखिए इसको अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं समझने के लिए तो आप ले सकते हैं, ज्यादा अच्छा रहेगा। अब देखिए, अगर हाँ एक बात और बताना चाहते हैं कि अगर आप इस तरह से भी पॉलीगन बनाते हैं, यानी कि ये षष्ठभुज बनाते हैं, हेक्सागन बनाते हैं, तो आपकी गलतियां नहीं होगी, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। जैसा आपको फॉर्मूला, आपको इसका उल्टा इधर कर देना, इसका उल्टा इधर, इसका उल्टा इधर, ठीक है, आप इस तरह से भी बना सकते हो। और यहाँ से लिख लेना टेन थीटा इसको मान लेना, साइन इसको मान लेना और कॉस इसको मान लेना, ठीक है, और जस्ट इसका अपोजिट लिख देना तो भी आपका सही ही आएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग जानते हैं कि ये चीज क्या है, वन क्यों दिए हैं, समझो। अगर हम sine theta by cosec, sine theta into cosec theta करें तो क्या मान आएगा, वन आएगा, क्योंकि दोनों विपरीत यही चीज का ये जस्ट उल्टा होता है और वो कट जाएगा जब पलट जाएगा तो, तो इसका मान वन हो जाएगा। ध्यान से देख समझना, हम लिख सकते हैं sine theta into cosec theta बराबर वन। कैसे, अब देखो अगर साइन थीटा का मान पी बटा एच होता है, ठीक, तो कॉसेक थीटा का मान इसका जस्ट उल्टा, ठीक है, साइन का उल्टा कॉसेक, तो क्या हो जाएगा, इसको पलट दो, एच बटा एच बटा पी, ठीक है। अब देखो एच एच कट गया, पी पी कट गया, क्या बचा, वन, प्रूव्ड हुआ ना। तो sine theta into cosec theta का मान होता है वन इंटू में, ठीक है। तो यहां से दो फॉर्मूला आपका बन जाएंगे। तो ध्यान से देखो, अगर हम साइन थीटा निकालना चाहेंगे तो साइन थीटा बराबर क्या निकलेगा, वन बाय कॉसेक थीटा, और अगर हम कॉसेक थीटा निकालना चाहेंगे क्या निकलेगा, वन बाय साइन थीटा। तो देखो ये वाला सूत्र से हमारा दो सूत्र निकला, ठीक है। उसी तरह से अगर हम बात करें tan theta into cot theta, तो इसका भी मान वन होगा, Tan theta into cot theta बराबर वन। अगर हम tan theta into cot theta one को प्रूव्ड करना चाहेंगे तो भी कर सकते हैं, पी बटा एच बी बटा एच पी बटा बी पी बटा बी, और जस्ट इसका उल्टा, उसका उल्टा क्या होता है, टेन का उल्टा कॉट होता है, तो इसी को पलट दो, बी बटा पी कर दो, और देखो ये ये कट गया, ये कट गया, तो क्या बचा वन, ठीक है। तो इसका मतलब हम लोग tan theta into cot theta बराबर वन सही समझ रहे हैं, tan theta into cot theta बराबर वन, ठीक। अब इससे भी दो सूत्र निकलेगा, नहीं निकलेगा, देख लो, टेन थीटा बराबर वन बाय कॉट थीटा, ठीक है, और फिर कॉट थीटा बराबर निकलेगा one by tan theta. Clear है, ये निकला। अब यहां से एक और सूत्र बन सकता है, क्या, sec theta into cos theta, यानी cos theta into sec theta बराबर वन, ये भी कर सकते हैं हम लोग। तो चलिए इधर कर लेते हैं, cos theta into sec theta बराबर वन, तो कॉस थीटा बराबर क्या निकलेगा, ये मेरा मेन सूत्र हुआ जिसको हम बॉक्स में बंद कर दिए, तो कॉस थीटा बराबर हो जाएगा वन बाय सेक थीटा, और सेक थीटा बराबर हो जाएगा वन बाय कॉस थीटा, ठीक है। तो ये हमारा दो सूत्र यहां से बना, क्लियर है। तो ये समझने के लिए है, इस तरह से आप समझ सकते हैं। चलिए अब और आगे इसी तरह से फॉर्मूला को बनाते हैं और क्या समझते हैं वो चीज को मैं बताता हूं। देखिए अब यहाँ पे एक चीज समझो कि अगर ये हमारा टेन थीटा है तो यहां से इसमें वन कैसे आएगा। वन लाने का एक सूत्र और होता है कि अगर हम साइन थीटा और कॉस थीटा एक क्लॉकवाइज इस तरह से समझेंगे कि अगर हम sine square theta plus cos square theta बराबर करें तो वन आएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे समझो sine square theta plus cos square theta बराबर ये वन, ठीक। फिर एक घर छोड़ देना और फिर यहां से देखो यहां से स्टार्ट करना इस तरह से और इस तरह से आना है, ठीक है, यानी कि one plus cot square theta बराबर कॉसेक स्क्वायर थीटा। अगला सूत्र बनेगा one plus cot square theta बराबर कॉसेक स्क्वायर थीटा, ठीक। और एक सूत्र और बनेगा, अगर यहां से स्टार्ट करेंगे, देखो जिस तरह से यहां आया, अब अब की जो स्टार्ट होगा इस तरह से होगा, यानी कि sec square theta minus tan square theta बराबर वन हो जाएगा, वन, ठीक। अब इन तीनों सूत्रों का भी प्रयोग करने सीखते हैं। देखो sine square theta plus cos square theta बराबर वन, आपको ये याद रखना है। कभी कभी क्या होगा, आपको बोल देगा साइन स्क्वायर थीटा बराबर, तो आप बोल सकते हो one minus cos square theta, ठीक है। और अगर आपको कॉस स्क्वायर थीटा बोल दे तो आप बोल सकते हो one minus sine square theta. ये आपका दो सूत्र यहां से निकल गया, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे कभी कभी आपको बोल सकता है इस कॉट को उधर ले जाओ, तो cosec square theta minus cot square theta बराबर वन, ठीक। और अगर हम बस इससे एक ही सूत्र बना ज़्यादा अच्छा रहेगा, ज़्यादा नहीं बनाना, ठीक है, एक ही अच्छा है, ये भी आप कभी याद किए होंगे ऐसा सोच लो। अब देखो अगर हम लोग यहाँ पे बनाएंगे तो सेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus tan square theta ये बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये टेन उस पर जाएगा तो प्लस हो जाएगा, तो one plus tan square theta, मतलब यही कहना चाह रहे हैं कि इन्हीं सूत्रों से बहुत सारे सूत्रों का निर्माण आप कर सकते हैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, ठीक है। अब अगर हम लोग इसी को उल्टा करके भी सोचेंगे तो भी बना सकते हैं। तो चलिए और देखते हैं आगे सूत्रों को। देखिए अगर एक और फार्मूला यहाँ से आप समझ सकते हो, अगर sine theta into cot theta करते हैं तो हमारा कॉस थीटा निकलेगा। कैसे? देखो वन हो जाएगा, यानी कि sine theta into cot theta बराबर, इसको अगर गुना करोगे ना तो इसका मान कट के वन आ जाएगा। अब बराबर आप बोल सकते हो कॉस थीटा के बराबर होगा, क्योंकि ये बीच वाला मान होगा। हमेशा जब भी हम cos theta into cosec theta करेंगे तो कॉट थीटा के बराबर होगा, ठीक है। वो चीज कैसे, तो देखो साइन थीटा का मान पी बटे एच गुना टेन का उल्टा कॉट होता है, तो टेन का मान क्या होता है, तो देखो बोलने का तरीका पी बटा एच, बी बटा एच, पी बटा बी, तो बी बटा पी पलट दो, बी बटा पी, टेन का उल्टा कॉट। अब बराबर कॉस थीटा का मान पी बटा एच के बाद बी बटा एच, बी बटा एच मतलब कॉस थीटा का मान। अब देखो यहाँ से कौन कट गया, पी पी कट गया, क्या बचा बी बटा एच, बी बटा एच। इसका मतलब साइन थीटा गुना कॉट थीटा बराबर कॉस थीटा होता है, बीच का मान होता है, ये हमारा प्रूव्ड हुआ। उसी तरह से अगर हम कॉस थीटा गुना कॉसेक थीटा करेंगे तो कॉट थीटा हो जाएगा। कॉस थीटा गुना कॉसेक थीटा बराबर करते हैं तो हमारा मान क्या हो जाएगा, कॉट थीटा, ठीक। इसको प्रूव करते हैं। कॉस थीटा का मान क्या होगा, साइन के बाद कॉस, पी बटा एच के बाद बी बटा एच गुना कॉसेक थीटा का मान, साइन का मान क्या होता है पी बटा एच, तो एच बटा पी उलट दो, अब बराबर कॉट थीटा टेन का उल्टा पी बटा एच बी बटा एच पी बटा बी, तो बी बटा पी, ठीक। अब देखो यहाँ से क्या कट रहा है आपका, एच एच कट रहा है, क्या बचा बी बटा पी, इधर क्या बचा बी बटा पी, तो इसका मतलब ये भी मेरा सही था, ठीक। उसी तरह से हम लोग कॉस थीटा को छोड़ देते हैं, इसको इसको लेते हैं कॉट थीटा और सेक थीटा बराबर गुना में कॉट थीटा गुना कॉट थीटा के बाद गुना करिए सेक थीटा, बराबर हम बोल सकते हैं कॉसेक थीटा, ठीक है, ये भी एक फॉर्मूला हो गया। उसी तरह से हम लोग कॉट थीटा के बाद कॉसेक थीटा ले सकते हैं, कॉसेक थीटा गुना टेन थीटा बराबर सेक थीटा, ठीक है, ये हमारा सूत्र बन रहा है। उसके बाद हम लोग सेक थीटा को अगर लेते हैं, sec theta into sine theta तो टेन थीटा बनेगा, sec theta into sine theta, यानी कि सेक और साइन ये दोनों के अब बीच वाला बराबर में हो जाएगा टेन थीटा, ठीक है। प्रूव्ड आप कर सकते हो, सारे सही आ रहे हैं। उसी तरह से अगर आप tan theta into cos theta लेते हो तो साइन थीटा हो जाएगा, tan theta into cos theta बराबर क्या हो जाएगा साइन थीटा, ठीक है। ये भी आपका फॉर्मूला हो गया। तो इस तरह से अगर आगे बढ़ते हैं आप फिर तो आप देखो टेन के बाद टेन के बाद क्या होगा, sine theta cot theta cos theta, ये हमारा रिपीटेशन बढ़ेगा। तो एक दो तीन चार पाँच छह को फॉर्मूला यहाँ पर भी बन गया। क्लियर है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए यह क्वेश्चन क्या कहता है कि एग्जांपल यानी कि क्वेश्चन ले लेते हैं साइन स्क्वायर थीटा, निम्नलिखित में से कौन sine square theta plus cos square theta के बराबर है। तो हम इस तरह के क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे, तो समझो सबसे पहले sine square theta plus cos square theta बराबर किसके बराबर होगा, ठीक है, जीरो का कि एक का। तो देखो हम यहाँ पे क्या करते हैं, आपको अभी जस्ट हम बताए थे कि जब हमारा पॉलीगन बना था इस तरह से तो क्या सिखाए थे कि यहाँ पे वन होता है, अगर यहाँ पर हम टेन मान लेते थे या साइन यहाँ पे कॉस, तो आपको सिखाए थे कि इस तरह से होता है sine square theta plus cos square theta, ठीक है, sine square theta plus cos square theta बराबर वन होता है, ठीक है। तो इसका मान वन हो जाएगा आपको इस तरह से अगर आप ट्रिक वे में चलते हैं। लेकिन अगर आप इसको बनाना चाहते हैं तो कैसे बनाएंगे, तो देखो ध्यान से sine square theta cos square theta का मान वन आपको अगर पता ना हो तो साइन थीटा का मान क्या होता है पी बट्टे एच, यानी कि P square H square plus cos theta B square बटे एच स्क्वायर, ठीक है। अब देखो एच और एच का एल सी एम क्या आएगा, एच ही आएगा, तो ऊपर क्या आएगा P square plus B square, और P square plus B square का एक मतलब किसका मतलब होता है, तो देखो जब समकोण त्रिभुज हम बनाए थे इस तरह से, ये हमारा एच था, ये पी था और ये बी था, तो हम बताए थे आपको कि एच के बराबर ही होता है, यानी कि एच का स्क्वायर के बराबर होता है पी का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, यानी कि P square plus B square के बराबर हम लिख सकते हैं एच का स्क्वायर, और यहाँ पे भी एच का स्क्वायर, तो ये कट जाएगा तो क्या बचेगा वन मेरा आंसर बनेगा, ठीक है, क्लियर है। तो इसका मतलब इस तरह से भी आप इसका वन बोल सकते हो, या फिर उसे फॉर्मूला बेस्ड अगर याद रखते हो तो वो भी ज्यादा अच्छा है। चलिए आगे देखते हैं क्या है कॉन्सेप्ट। देखिए अगर हम इस क्वेश्चन की बात करें तो कहते हैं निम्नलिखित में से कौन सा साइन पे power four theta minus cos पे पावर फोर थीटा के बराबर है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे तो ध्यान से समझिए। क्वेश्चन नंबर दो है और आपका ये sagir ahamad का ही बुक का भी दे रहे हैं, उसके बाद जो है लेटेस्ट क्वेश्चन जो पूछे गए वो सभी बताऊंगा रेलवे वगैरह का। तो देखो हम क्या करेंगे, इसको साइन पे पावर फोर थीटा है माइनस कॉस पे पावर फोर थीटा है, ठीक है, और इसका मान हमको निकालना है। तो हम क्या करेंगे इसको ना इस तरह लिख सकते हैं, साइन का स्क्वायर थीटा का स्क्वायर माइनस कॉस का स्क्वायर थीटा का स्क्वायर, यानी कि इसको हम बोल सकते हैं, एक फॉर्मूला होता है a square minus b square बराबर a plus b into a minus b, ठीक है। और इसी फॉर्मूला पे इसको हम लोग तोड़ते हैं। देखो sine square theta plus cos square theta, ये हो गया a plus b into a minus b, यानी कि sine square theta minus cos square theta, यानी कि ये मेरा ए था, पूरा ए था और ये बी था, इस स्क्वायर का सूत्र लगाए, ठीक है, ऐसा लिख दिए। अब एक बात बताओ, sine square theta plus cos square theta क्या होता है? आपको हम बताए थे जब हेक्सागन बनाए थे आपका, समझो हर एक चीज को हम थोड़ा डिटेल से करना चाहते हैं ताकि आपको पूरी तरह समझ में आ जाए। जब इस तरह हेक्सागन बनाए हैं तो आपको हम क्या बताए थे कि अगर यहाँ पर टेन थीटा है तो यहाँ क्या होगा साइन थीटा, यहाँ क्या होगा कॉस थीटा, और यहाँ पे टेन थीटा का उल्टा होता है कॉट थीटा, यहाँ पे हो जाएगा सॉरी हाँ कॉस थीटा का सेक थीटा और साइन थीटा का कॉसेक थीटा, ठीक है। और हम यहाँ पर वन रखे थे, उस समय हम ये नहीं बताए थे कि हमको क्लॉकवाइज कैसे चलना है, तो क्लॉकवाइज हमको ऐसे चलना है घड़ी की सुई की दिशा में, और हर त्रिभुज में ऐसे क्लॉकवाइज बनाना है, ठीक है। कैसे, तो इस तरह से, इस तरह से, ठीक है। अब देखो हम इसका सूत्र बताए थे sine square theta plus cos square theta बराबर वन, ठीक है। ये हमारा sine square theta plus cos square theta बराबर वन, जो कि यहाँ पे है sine square theta plus cos square theta, तो इसका मान हमारा वन हो जाएगा। चलो इसको एक बार और बता देता हूँ, one plus cot square theta. अब देखो यहाँ से चलेंगे क्योंकि हमको क्लॉकवाइज चलना है ना, तो one plus cot square theta, clockwise में प्लस लेंगे और एंटी क्लॉकवाइज में माइनस लेंगे, तो one plus cot square theta बराबर कॉसेक स्क्वायर थीटा, ठीक है। ये हमारा फॉर्मूला है। एक और फॉर्मूला बनेगा, अब देखो यहाँ पे tan square theta plus one, ये वन इधर वाला tan square theta plus one बराबर सेक स्क्वायर थीटा। और अगर एंटी क्लॉकवाइज में करेंगे ना तो यही चीज बदलता है। कैसे बदलता है, जब हम साइन स्क्वायर थीटा निकालेंगे one minus cos square theta निकलेगा, और जब हम लोग ये लिख सकते हैं यानी कि cosec square theta minus cot square theta बराबर वन, ये एंटी क्लॉकवाइज में बनेगा, लेकिन हम लोग इसी से निकालेंगे, और ये हमारा हो जाएगा Sec square theta minus इस टेन को इधर लाएं, टेन स्क्वायर थीटा बराबर वन, ठीक है। तो ये भी एक फॉर्मूला हो गया हमारा, क्लियर है। पिछले बार हम बताए थे तो ये इधर से चल गए थे, जस्ट इससे पीछे जो हम बताए थे आपको, तो ये हमको इस तरह से चल गए थे। तो यानी कि सेक स्क्वायर थीटा, यानी कि ये एंटी क्लॉकवाइज आएगा तो sec square theta minus tan square theta बराबर वन होगा, जो कि ये चीज़ बता दिए थे। लेकिन इधर क्लॉकवाइज चले थे और इधर एंटी क्लॉक यहाँ चल गए थे। लेकिन आपको अगर क्लॉकवाइज चलना है तो tan square theta plus one बराबर सेक स्क्वायर थीटा, क्लॉकवाइज में प्लस एंटी क्लॉकवाइज में माइनस। तो अब यहाँ पे बताओ sine square theta plus cos square theta का मान क्या होगा, वन होगा। तो वन इंटू यहाँ पे इंटू है sine square theta minus cos square theta, sine square theta minus cos square theta, आपका यही आंसर हो जाएगा। Sine square theta minus cos square theta किस ऑप्शन में है, तो आपका चार नंबर ऑप्शन में, तो वही आंसर हो जाएगा, ठीक है, फोर नंबर ये हो गया। चलिए कुछ बातें और है जो कि जानना जरूरी है, उन चीजों को मैं समझा देता हूँ सूत्र बेस पे। चलिए अगर हम एक और सूत्र की निर्माण करें इस हेक्सागन से तो क्या हो सकता है, उन चीज़ों को मैं समझा देता हूँ। लास्ट है, देखो सूत्र तो बहुत है लेकिन एक वीडियो में नहीं पूरा कंप्लीट कर पाऊंगा क्योंकि बहुत बड़ा वीडियो बनेगा तो फिर आपको प्रॉब्लम होगी देखने में। हम क्या करेंगे कि यहाँ से एक चीज़ और समझेंगे, ठीक है। चलिए अगर हम टेन थीटा इसको मानते थे, साइन थीटा ये हो जाएगा, कॉस थीटा ये हो जाएगा और ये सेक थीटा हो जाएगा, उल्टा लिख रहे हैं, साइन का उल्टा कॉसेक, ठीक। और इतना बारी बना लो कि आपको सब चीज समझ में आ जाए। ऐसा बना लेने के बाद आप ये सोचो कि साइन थीटा यहाँ पे क्या रहता था, यहाँ पे वन रहता था हमारा, यहाँ पे वन, ठीक है, ये भी याद रखना। अब देखो साइन थीटा यहाँ से फॉर्मूला बनेगा, साइन थीटा बराबर वन बाय, वही चीज को मैं बहुत तरह से बता रहा हूँ, कॉसेक थीटा, यानी कि साइन थीटा बराबर वन बाय कॉसेक थीटा, ठीक है, क्योंकि sine theta into cosec theta बराबर वन हुआ था तो हम लोग साइन थीटा बराबर वन बाय कॉसेक थीटा बोल सकते हैं। उसी तरह से टेन थीटा बराबर ये वन लिख के कॉट थीटा लिख सकते हैं नीचे, ठीक। उसी तरह से कॉस थीटा बराबर वन बाय सेक थीटा लिख सकते हैं, ठीक है, ये एक फॉर्मूला हुआ। उसके बाद अब देखो आप लोग पूरक कोण जान रहे होंगे, यानी कि दो कोणों का योग अगर नब्बे डिग्री हो तो उसको कॉम्प्लीमेंट्री एंगल यानी कि पूरक कोण कहते हैं। तो हम यहाँ पे ये चीज बता सकते हैं कि साइन नब्बे नब्बे degree minus theta cos theta हो सकता है, तो इसके लिए हम ये बता सकते हैं, या फिर कॉस नब्बे degree minus theta sine theta होता है आमने सामने का, तो हम यहाँ पे ये लिख सकते हैं साइन नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर कॉस थीटा होता है। एक फॉर्मूला ये बनेगा जस्ट आमने सामने। अगर आप इधर से भी चलते हो तो भी बनेगा कॉस नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर साइन थीटा, एक फॉर्मूला बन गया। फिर उसी तरह से इससे बनेगा टेन नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर कॉट थीटा, फिर बन सकता है कॉट नब्बे डिग्री माइनस थीटा बराबर टेन थीटा, एक फॉर्मूला ये बन गया। फिर यहां से यहां बन सकता है ना, तो देखो सेक नाइन्टी माइनस थीटा बराबर कॉसेक थीटा, ठीक है, और या फिर हम लोग बोल सकते हैं cosec ninety degree minus theta बराबर सेक थीटा, ठीक। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं, क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। फॉर्मूला बिल्कुल ही सारे इस हेक्सागन से ही बना रहे हैं, इसलिए इसका नाम हम दे सकते हैं सुपर हेक्सागन, ठीक है। अब रही बात, हम लोग को और थोड़ा सा जानना चाहिए मान निकालने के लिए कि मान कैसे निकाला जाएगा साइन जीरो। देखो नब्बे डिग्री माइनस थीटा का जो मान होता है वो कैसे समझेंगे। सबसे पहले आप लोग sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta और कॉसेक थीटा, इसका मान को समझना है। तो देखो सबसे पहले जीरो डिग्री का मान हम लोग जानेंगे, फिर तीस डिग्री का यानी कि जीरो से नब्बे के बीच का मान जानेंगे, तीस के बाद पैंतालीस का मान जान जाएंगे और फिर साठ का मान जानेंगे और फिर नब्बे का मान जानेंगे। इतना सभी का मान जानना बहुत जरूरी है। देखो होता क्या है कि आपको निकालने के लिए मैं सिखा दूंगा, आप निकाल सकते हो, ठीक है। तो अगर साइन जीरो डिग्री का मान होगा तो क्या होगा, तो आप क्या करना, सभी जगह यानी कि इस जगह साइन जीरो डिग्री के मान के लिए जीरो लिख देना, एक लिख देना, दो लिख देना, तीन लिख देना, चार लिख देना, ठीक है। और सभी को चार से भाग दे देना, इससे भी चार से भाग, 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 और सबका वर्गमूल निकाल देना, आपका मान निकल जाएगा। देखो अगर हम इसको चार से जीरो को भाग दे दें तो क्या आएगा, जीरो, और जीरो का वर्गमूल क्या होगा, जीरो। तो यहाँ साइन जीरो डिग्री का मान जीरो हो सकता है, ठीक है। उसी तरह से अगर हम इसको निकालें तो ये जो रूट है हमारा वन पे भी है और फोर पर भी है, फोर का मान टू आएगा, रूट वन का मान वन हो जाएगा, सॉरी फोर का मान टू आ जाएगा। तो यानी किस तरह बोल सकते हैं root one by root four अब बराबर वन बाय टू। तो इसका मतलब साइन तीस डिग्री का मान क्या आएगा, वन बाय टू आएगा। समझ में आ रहा है, क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। उसी तरह साइन पैंतालीस का मान अगर हम बात करें तो साइन पैंतालीस का मान क्या आएगा, तो आपको ये सोचना है कि अगर इसे दो से देखो यहाँ पे दो बटे चार दिए हैं, दिए है ना, zero one two three four, ठीक, साइन पैंतालीस का मान। तो ये क्या हो जाएगा कि इस पे भी रूट यानी इसको कटा लो, दो दूना चार, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा root under one by two, तो रूट वन बटे रूट टू होगा, तो ये वन का वर्गमूल तो वन ही होता है, तो इसका मान हो जाएगा वन बाय रूट टू, ठीक है। सब चीज इससे निकाल रहे हैं। और अगर हम साठ से निकालेंगे तो तीन रूट तीन बटे दो हो जाएगा, क्योंकि ये तीन तो अंदर ही रह जाएगा ना, और ये चार का वर्गमूल दो बाहर निकल जाएगा, और इसको कटाओगे चार का मान वन हो जाएगा, चार बटे चार का, और इसका मान वन हो जाएगा। इसका मतलब ये सीख लो कि साइन का मान जीरो से लेके बढ़ते क्रम में गया और एक तक गया, नब्बे डिग्री तक में, ठीक है। उसी तरह से कॉस थीटा का मान जस्ट इसका अपोजिट हो जाएगा, इधर वन हो जाएगा, इधर हो जाएगा रूट थ्री बाय टू, ये हो जाएगा वन बाय रूट टू। और सबसे पहली बात ये तो रट लेना है इसको, ज़्यादा अच्छा रहता है एग्जाम में। ये वन बाय टू हो जाएगा और ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह से अगर हम इस टेन थीटा का मान निकालेंगे तो इन्हीं का मान को क्या करेंगे, इसका मान को बट्टे में कर देंगे, यानी कि टेन थीटा बराबर सूत्र क्या होता है, तो टेन थीटा बराबर होता है sine theta by cos theta, ठीक है। तो वन से जीरो को भाग देंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे जीरो, ठीक है। अब इसको भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, रूट दो रूट दो कट जाएगा तो क्या होगा वन बाय रूट थ्री, ठीक है। तो टेन तीस डिग्री का मान वन बाय रूट थ्री हो जाएगा। टेन पैंतालीस डिग्री का मान क्या होगा, तो one root two root two cut जाएगा तो वन बाय वन यानी कि वन हो जाएगा, टेन पैंतालीस का मान वन। अब देखो ये टू टू कट जाएगा तो क्या बचेगा रूट थ्री, और ये क्या हो जाएगा जीरो बटा वन तो इन्फिनिटी, ठीक है, क्योंकि जब इसको भाग देंगे जीरो से वन को तो इन्फिनिटी होता है। तो ये हमारा हो गया साइन कॉस टेन। अब क्या करोगे, देखो निकालने का तरीका एक ही से हम सारा निकाल रहे हैं, ठीक है। उसके बाद आपको मैं चार्ट भी दे दूंगा इसका, आप स्क्रीनशॉट लेके उसको रट लेना। अब क्या करना, टेन कॉट थीटा जब निकालना है तो हमको जस्ट इसका उल्टा करना है। जीरो का उल्टा क्या होगा इन्फिनिटी, इसका उल्टा क्या होगा रूट थ्री, इसका उल्टा वन, इसका उल्टा क्या होगा वन बाय रूट थ्री, और इन्फिनिटी का उल्टा जीरो, ठीक है। फिर इस, इसका उल्टा हो गया, अब इसका उल्टा कर दो तो देखो वन का उल्टा वन ही हो जाएगा, ठीक। इसका उल्टा हो जाएगा दो बटे रूट तीन, और इसका उल्टा हो जाएगा रूट टू, और इसका हो जाएगा टू, और इसका हो जाएगा इन्फिनिटी, जीरो का उल्टा इन्फिनिटी। अब साइन का उल्टा कर दो कॉसेक में, क्या करोगे, जीरो का उल्टा इन्फिनिटी, इसका मान दो हो जाएगा और इसका मान हो जाएगा रूट टू, ठीक है, ऊपर चल जाएगा, और ये हो जाएगा टू बाय रूट थ्री, और ये हो जाएगा हमारा वन का उल्टा वन। तो ये हमारा मान होता है। यहाँ से भी क्वेश्चन हम लोग बनाने के लिए सीखेंगे। तो चलिए आपको चार्ट जा रहा है स्क्रीन पे, इसको आप स्क्रीनशॉट कीजिए। देखिए ये जो आपकी स्क्रीन पे है यही चार्ट आपकी स्क्रीन पे है। आप क्या करो, इसको स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आप इसको याद कर पाओ कॉपी में नोट करके। लेकिन हाँ, एग्जामिनेशन हॉल में आपको जो निकालने का तरीका सिखा है वो चीज़ आपको फॉलो नहीं करना है, क्योंकि समय बहुत कम रहता है एग्जामिनेशन हॉल में, और अगर आप उस तरह से निकालने के लिए सीखोगे तो काफ़ी समय लगा दोगे। कभी कभी एग्जाम में सिंपल पूछ देता है कि कॉट सिक्सटी डिग्री का मान क्या है, ठीक है। तो इसमें आपको जब तक याद नहीं रहेगा तब तक आप नहीं बना पाओगे, और अगर निकालना चाहोगे तो भी निकाल सकते हो, लेकिन आपको इसमें काफ़ी परेशानी होगी। सबसे पहले साइन का निकालोगे, फिर कॉस का निकालोगे, फिर टेन का, उसका टेन का निकाल के पलटोगे तो कितना समय लग जाएगा। इसीलिए आज की क्लास को यहीं विराम देते हैं। इसके आगे जितने भी कॉन्सेप्ट होंगे, जितने भी क्वेश्चन होंगे, एकदम यूनिक वे वाला सारा क्वेश्चन आपको बता देंगे। तो इसका जो अगला पार्ट होगा उसको मैं या आई बटन पे लिंक दे दूंगा या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, वहां से आप देख सकते हैं। कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। सभी दोस्तों को पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।